एंटी ए यूजिसनेट यानि निमिजनेट डाउलोड इट उन गूगल प्ले स्टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप पासके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तों एंटी यूजिसनेट रिसर्च अप्टिटूर क्लास 6 आज की क्लास में हम जानेंगे वर्क्सोप क्या होती है सैमिनार कॉन्फेरेंस में क्या अंतर है सिंपोजियम क्या है कॉन्फेरेंस और रिसर्च परभंद क्या है इन सभी के वारे में दोस्तों आज ह हम जानेंगे और यह सभी टॉपिक हमारे लिए जरूरी है इन में से पहले कोशन आ चुके हैं और आगे भी इन में से कोशन आने के संभावना है तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आपको नेट और ज्यार्फ चाहिए तो कोशन आपको देखने को मिलेंगे नमबर चार के दोस्तों आपको यूनिट वाइस के अलावा आपको सब टॉपिक वाइस मिलने वाले है इसके अलावा भी आपको बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको Math 0.2 के सभी और गोशन का है चलिए दोस्तों अब हम इनके बारे में जानते हैं कि सबसे पहले हम बात करते दोस्तों रिसर्च पेपर डिजाइन की बात करते हैं आप सभी ने बहुत बार सुना होगा कि रिसर्च पेपर लेखना जुरूरी होता है रिसर्च कर रहे होते हैं तो यह होता क्या है एक परकासन की जाती है और जिसको किसी पुस्तक के अंदर परकासित किया जाता है पब्लिस किया जाता है इसमें हम पढ़ते हैं इसमें क्या होता देखिए sectionic प्रकासन की एक विधी है इसमें किसी सोध पत्री का journal में लेक प्रकासित किया जाता है या किसी संगोष्ठी में किसी विश्य पर एक लेक पढ़ा जाता है इसमें हम क्या है कि किसी पुस्तक में भी इसको प्रकासित कर सकते हैं कर सकते हैं प्राय सोध पत्रों का प्रकासन कुछ विशेशक्यों दवारा समिक्षा करके जांचने के बहादी ही संभव होता है ऐसा नहीं है कि इसे हम डिरेक्ट हमने कुछ भी लिखा और वो पब्लिश होगे नहीं जो हम लिखेंगे वो एक सिस्टमेटिक धंग से होना चाहिए और उसको जांचेंगी वहाँ पे जो टीचर विगरा बैठे हुए हैं उसको अच्छे से जांचेंगे उसके बाद उसको पब्लिश करेंगे सोध परपत्तर लिखने का कोई निश्चित प्रारूप नहीं होता प्रतेक सोध करता अपने डंग से पेपर लिखता है और पेपर का निजी प्रारूप होता है रिसर्च पेपर के अवलोकन तथा अनुभव के धार पर एक व्यापक रूप रेखा विख्षित की जा सकती है एक उत्तम प्रकार की रूप रेखा रिसर्च पेपर के प्रारूप को त्यार करने में सहिक होती है देखे दोस्तों जैसा कि इसने यहाँ पर बताये वाई कि इसकी कोई वैसे कोई गाइडलाइन नहीं है कि इसकी रूप रेखा यह होनी चाहिए यह स्टैप होने चाहिए यह कोई अभी तक फिक्स नहीं है यह अपने हिसाब से कर सकते हैं लेकिन फिर वी इसके अंदर कुछ स्टैप ऐसे है जो हर रिसर्च पेपर लिखने वाले को ध्यान में रखने जरूरी है देखिए इसके अंदर मैं आपको बता जेता हूं जो स्टैप है सबसे पहले प्रस्तावन आते हैं दोस्तों भोमी का आती है उसकी बाद में विश्य वस्तू आते हैं कंटेंग आता है हमारा फिर मुख्य अंग आते हैं और उसके बाद में पेपर के बारे में जिकर किया हुआ है तो आप वह क्लास भी देख सकते हैं और उसमें हमने ये भी बताया हुआ कि उन में से किस तरह से कोशिन आए है स्टैप फ रिज़र्च से तो वह क्लास भी आप जुरूर देखना और आगे में बात करते हैं दोस्तों जैसे हम प्रस्तावना के बारे में बात करते हैं तो प्रस्तावना में सोध की समस्या की सपश रूप से प्रिभासा दी जाती है सोध का प्रमुख आश्य प्रस्तूत किया जाता है और इसके महत्तों का संसित उलेख्य किया जाता है जो प्रस्तावना ह जाए जरूरी है दोस्तो देखिए जब हम research paper लिख रहे हैं उसके अंदर सभी चीजी होनी चाहिए negative और positive यानिकि आलोशना got होनी चैय हो रचनात्मक्वि होनी चाहिए यह है की has now UK चेम किशी विश्य को लेकि उसकी तारीफ і तारिफी तारिफी की जा रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए, उसके अंदर एक समिक्ष्या होनी चाहिए, क्या अच्छा है, क्या बूरा है, दोनों चीजे उसके अंदर होना बहुत ज्यादा जिरूरी है, परपत्तर के रचनात्मक पक्ष में सोध की प्रमुख किरियाओं को कर्म से प्रस्तूत किया जाता है आलोचन नात्मक पक्स में सोध में कारियों निसकर्षों का विवेचन आलोचन नात्मक ढंग से किया जाता है यह चीज मैंने आपको बता दी दोस्तों हमें अच्छे से विसलेशन करना चाहिए हर चीज का परपरत्तर की इस अंका मुख्य लक्से यह होता है कि जो कुछ सोध में किया जाए उसको प्रस्तूत किया जाए अब आगे बात दोस्तों हमारा सोध निसकर्ष इसके अंदर क्या होता है सोध करता को अपने परमूख निसकर्षों को कत्नों को प्रस्तूत करना होता है निसकर के अंदर वही हमारी निश्कर्ष में हमारी सोध में क्या अच्छा निकला क्या बूरा निकला यह दोनों चीजी हमें बतानी है आगे हम बात करते हैं दोस्तों हमारा है कारिय सालाया वर्क्शॉप देखिए जैसे नाम से पता चल रहा है जहां पर प्रैक्टिकल कारिय हो तो वहां पर क्या होगा वर्क्शॉप होगा वर्क्शॉप कारिय साला एक निश्चित विश्या पर प्रीचर्चा का प्रायोगिक कारिये हैं जिसमें समुख के सद से अपने ज्ञानव अनुभाव के आदान परदान दवरा विश्य के बारे में सीखते हैं कारिय साला में प्र प्रैक्टिकल वर्क बहुत ज्यादा किया जाता है अधिकतर कारेशालाय निमंत्रित स्दस्यों दवारा आरंब की जाती है भागीदारी दी गई समस्या का विश्या पर कारेप्रारंब करते हैं इसके अंदर वही है दोस्तों इसमें इन्वाइट की जाते हैं अलग-लग पहले कोशन आए हैं इसमें कारेशाला के उद्ध से क्या क्या हो सकते हैं विविन संबंधित समस्याओं का समाधान निकालना विविन विद्धियों का साम्मुईक रूप से निर्धारन करना आगे हम बात करते किसी परकरण संबंधित सपष्टी करने तथा उसके वैवारि कर रूप से किस तरह से समझ सकते हैं अब जैसे हम छोटा सा छोटी सी बात करते हैं कि आज कल वैव सीरीज देखने से हमारे समास पे बैड इफेक्ट पढ़ रहा है यह हमने मान के चलिए बुक्स में पढ़ ली निउजपेपरों में पढ़ ली अब हम उसको प्रैक्टिकल देखने से इन लोगों की जिंदगी पर क्या एफेक्ट पढ़ा है आप देख सकते हैं तो वो क्या होगी वो हमारी प्रैक्टिकल होगी और अगर उसी चीज़ को हम निउजपेपर में या फिर कहीं बुक्स वगरा में पढ़े तो वो क्या होगी ठीज़ होगी तो यानि कि उसके वैवारिक पक्स को समझने के लिए भी वरक्शोप का आयोजन किया जाता है व्यक्ति गत रूप से भाग लेने तथा कार्य करने की योग्यता का विकास करना इसमें देखिए कोई चीज़ हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं तो हमारे कार्य करने की योग्यता क्या है इंक्रीज होती है अब देखिए अगर किसी व्यक्ति को ये कह दिया जाए कि एक बुक दे दी जाए या फिर वीडियो दिखाई जाए कि जो रोटी है इस तरह से बनती है एक चकला वो लो गोल चीज लो उसके उपर बेलन इस तरह के से करो वो चाहिए एक क्रोडवार वीडि लेकि उस पर प्रैक्टिस करेगा आड़ी टेड़ी तेरची बनेगी उसके बाद ही वो अच्छे रोटी बनाना सीखेगा तो इसी लिए ये वरक्षोप होती है दोस्तों प्रैक्टिकल चीज़े करके देखते इससे हमारे हमारी योगजयता में इंप्रूमेंट आता है अधिक विश्त्रह ये निकल के आ रही है और इन्हीं में से कौशन करीब तीन बार आ आज का है मैं समझाने की कोशिश करता हूँ आपको संगोष्टी या सेमिनार जो होता है दोस्तों वो छोटे लेवल पे होता है सीमित लोग होते हैं उसके अंदर और उसके अंदर जो डिसकसन होते हैं वो ओखचारे के फॉर्मल कम्यूकेशन होता है अब आप एक छोटा से एक्जांप हमारा एज़े सेमिनार हो गया लेकिन दूसरी तरफ अगर हम समम्यलन की बात करे यह आगे आएगा को उसके इंदर क्या होता है कि बड़े लिवल पे सम्यलन में हो सकता एक हजार लोग हो एक हजार लोगों में कोई व्यक्ति स्टेज पे भासन दे रहा है तो वो क्या कह रहा है लाष्ट का व्यक्ति हो सकता है अपने मुवाइल में PUBG खिल रहा हो या क्या कर रहा है कुछ भी कर रहा है तो वह हमें नहीं पता स्टेज के लाश्ट में पंडाल में जो व्यक्ति वैठा है वो क्या कर रहा है हमें नहीं पता होता तो वहां पर informal communication होगा जबकि seminar के अंदर क्या होता है सीमित लोग होते हैं और उसमें communication अच्छा होता है उसके अंदर हम discussion कर सकते हैं यह इसके अंदर थोड़ा difference है और इसमें से दोस्तों कोशन पहले आज का यह बात आप ध्यान रखना आगे भी इन में से question आने की संभावना है और जो हमारे विचार गोश्टी हो कैसी हो सकते हैं लगू विचार गोश्टी हो मुखे विचार गोष्ट ही पिर मध्य विचार गोष्ट EK सकते हैं और राष्टे-विचार गोष्ट के ज्ञान-विचार। को एक समान उदेश्य के लिए सलह मस्वरा ऐंगों परीन चर चरचा और शरी प्रीचर्चा करने को कहते हैं इसके इंदर क्या होता है दोस्तों 152 जियसे ऊपर भी बताया कि इस एक सभी के लिए लागू होनी चाहिए जैसे की एक example लेता हूँ जैसे हमारी वो होती है चुनाओ की rally होती है तो नेता लोगे ऐसी बात करेंगे जो पूरी जनता के उपर लागू हो पूरी जनता को भाय वो चीज ऐसी बात उसके इंदर हम करते हैं यह एक प्रकार की सभावतेज सदस्य अपने ज्यान का संग्रह करते हैं प्रस्तुत विश्य से सम्मंदित सूचनाओं पर अपने विचार उंदर्ष्टी कोन का अदान परदान करते हैं देखे इसके इसके इंदर ज्यादा तर तो गान ज्यान का संग्रह होता है इसके इंदर सूचनाओं का अदान परद हैं मुख्य रूप से दोस्तों समेलन और सेमिनार के अंदर यही डिफरेंस होता है कि जो सेमिनार होता है वो छोटे सुतर पर किया जाता है और ज्यादा फॉर्मल होता है ज्यादा उपचारिक होता है लेकिन कॉंफरेंस क्या है कॉंफरेंस बड़े लेवल पर की जाती है और बात करते हैं दोस्तों परीज सवाद सिंपोजियम की बात करते हैं जब एक से अधिक व्यक्तियों की राय के नुशार कोई निर्णे लेना होता है तो ऐसे सभी व्यक्तियों को आपस में बैठ कर उस विश्य पर वारतालाप करना होता है तो वहां पर क्या होता है परीज सवा का नाम दिया जा सकता है विस्तिरित अर्थ के रूप में प्रेसवादसा मुहिक निर्णे लेने की एक ऐसी तकनीक है जिससे अधिकान सत्वा सभी लोग उस निर्णे के पक्स में हो यानि कि उसके इंद्र जो भी निर्णे निकलता है दोस्तों उसके सभी के पक्स में होता है study के अधार पर पर्षनों के चर्चा करनी पड़ती है यहाँ पूर्ण चातर चात्राओं के समूं को विश्य पर परी चर्चा करने के लिए लगभग 20 मिनिट का समय दिया जा सकता है ठीक है और आगे हम बात करते हैं दोस्तों सोध परवंद लेखन इसकी विशेशता है एवं प्रारूप क्या है रिसर्च डेजर्टेशन या फिर थिसिज राइटिंग यह हमारे लिए जरूरी है दोस्तों इसमें से कोशन आया हुआ है मैंने पीछे की कलास में आपको दिखाया भी था देखी जो भी हम पीएचडी कर रहे हैं तो उसके अंदर हमें थीसिज लिखनी होती है तो उसका प्रारूप क्या होता है उसके बारे में हम बात करेंगे स्टैप तो मैंने आपको पिछे की जो कलास है उसमें बताये थे आप वो वीडियो देख सकते हैं यह देखे यह हमें थीसिज क्यों लिखनी होती है क्योंकि इसी के अधार पर रिसर्चर को डिगरी दी जाती है और सेर्टिफिकेट प्रदान किया जाता है इसके यह दोस्तों हमारे जो एमफिल हम लिखते हैं उसके अंदर लिखनी हो सकती है या फिर जो पीएचटी है उसके अंदर लिखनी जरूरी होती है और इसको हम as a book कहे सकते हैं या फिर एक गरंत कहे सकते हैं उसके अंदर पूरा का पूरा हमारा research work होता है हमने कहां से शुरू किया था क्या क्या data collection किया और हमारा result क्या निकल के आया है और reference हमने कहां reference वीवियोग्राफिस सारी के सारी चीज़े उसके अंदर होती है और सोध परवंद लेखन को काफी नामों से जैसे सोध परवंद सोध निवंद तथा सोध विवरन अत्वास सोध लेख आदी से पुकारा जा सकता है दोस्तों यह सभी एक ही चीज़े लेकिन exam के अंदर confuse करने के लिए हमें यह अलग लग नाम दे दिये जाते हैं और इनके ज जितनी भी मुख्य रूप से हमारे research होते हैं उन सभी के step हमने वहाँ पर दिये हुए है तो आप वो वीडियो देख लेना आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा तो दोस्तों आज के लिए वस इतना ही उमीद करते हैं आपको हमारी class अच्छी लगी होगी थैंक दोस्तों दोस्तों अगर आपको नेट और जयार चाहिए तो हमारा paid course से जरूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नंबर एक 2022 के new updated notes देंगे नंबर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी सिट के question paper Hindi English में देंगे नंबर टीन पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके 2020 तक सभी सिट के unit wise question आपको देखने को मिलेंगे नंबर चार के दोस्तों आपको unit wise के अलावा आपको सब topic wise question भी देंगे आज तक जैसे जो भी type of research से question आजके वो अलग है type of communication से जो भी question आजके वो अलग है यानि कि सब topic wise question भी आपको मिलने वाले है नंबर पांच के दोस्तों हम आपको old 10 unit की add free videos देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको math or TI के सभी question का solution प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों हम आपको ये विताएंगे कि ऐसे कौन से question है जो बारवान exam के अंदर repeat होते हैं तो दोस्तों देख इस बात की अभी जोईन किजी हमारा paid course क्योंकि निमीजीनेट है तो जयारब है